हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education. आज हम बात करेंगे कि सीमन साइंस के बारे में, सीमन रिटेंशन के बारे में, अ, जो वीर्य के बारे में लोगों के दिमाग में जो मिथ्स हैं, जो बहुत सारी धारणाएँ हैं और बहुत सारे स्टेटमेंट्स डिफरेंट डिफरेंट लेवल से लोग देते हैं। इवन डॉक्टर्स के पॉइंट ऑफ व्यू को भी यदि जानें तो इस बात पर कोई लोगों की एक राय नहीं है, सबका अपना विचार है और सबका अपना एक अलग-अलग विचार है। उस कारण हमारे समाज में इस को लेकर बहुत सारे मिथ्स हैं, बहुत सारे कन्फ्यूजन है और बहुत सारा एक डायलमा भी रहता है और लोग बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से क्वेरीज रखते हैं। और मैंने अपने क्लिनिकल प्रैक्टिस में भी देखा है पिछले 15 इयर्स में कि हर इंसान के पास एक अलग ही एक्सप्लेनेशन होती है और एक अलग तरह का मिथ होता है, एक अलग तरह का थॉट होता है, क्योंकि वो अपने सराउंडिंग से ही ऑक्यूपाइड करता है। हम लोग क्लियरली उस पर कोई बात नहीं करते। आ, इसकी यदि हम फिजियोलॉजी को समझें तो हमारी बॉडी के अंदर सबसे पहले फ्लूइड बनता है, फिर और दूसरे स्टेजेस हैं जिसमें कि आपका ब्लड बनेगा, बोन्स बनेंगे, मसल्स बनेंगे, लेकिन एट लास्ट आपका फिर स्पर्म प्रोडक्शन होता है, यानी स्पर्म भी उसी प्रक्रिया के तहत बनता है। एक मेटाबॉलिक प्रोसेस है, हम खाना खाते हैं, उसका एब्जॉर्प्शन होता है और फिर उसका डिस्ट्रीब्यूशन होता है और फिर एक मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है बॉडी के अंदर, वो कंटिन्यूसली चलता रहता है। तो हम कुछ भी खाना खाएँ, जिस तरीके से ब्लड की ड्रॉप हमारे बॉडी में डेवलप होती है, उसी तरीके से स्पर्म भी हमारी बॉडी में बनते हैं। और ये एक नेचुरल प्रक्रिया है जो जनरली 13 के बाद शुरू होती है और 25 तक इसका मैक्सिमम प्रोडक्शन हमारी बॉडी में होता है और फिर एजिंग के कारण कहें या फिर उम्र बढ़ने के कारण ये फिर डिक्लाइन भी करता है। और इसके पीछे जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन्स है वो रिस्पॉन्सिबल होता है। प्लस स्पर्म के प्रोडक्शन में जो आ, मतलब आ, आपका फैट है प्लस आपका प्रोटीन है, ये बहुत क्रिटिकल रोल प्ले करते हैं अलॉन्ग विद हार्मोन्स। तो ये एक फिजियोलॉजी है स्पर्म के बारे में। अब एक दूसरा सवाल है कि क्या स्पर्म को रिटेन करना चाहिए, क्या स्पर्म को होल्ड करना चाहिए, क्या स्पर्म को रिटेन करने से, स्पर्म को होल्ड करने से कोई क्लिनिकली हेल्थ रिलेटेड दिमागी कुछ फ़ायदे हो सकते हैं, क्या हमारी वाइटलिटी बढ़ सकती है, क्या हमारी एनर्जी बढ़ सकती है, क्या हमारी उम्र बढ़ सकती है। इसके पीछे कोई क्लिनिकल साइंस नहीं है, कोई रिसर्च नहीं है, कोई रिलेवेंट रिसर्च नहीं है जिसने कि ये प्रूव किया हो। और मैं अब एक दूसरी बात पे आता हूँ। अब हमें इसको समझने के लिए अपने एक्सक्रीटरी सिस्टम को भी समझना होगा। हमारी बॉडी में ब्लड का एक साइकिल है, मतलब एक प्लेटलेट्स हों, डब्ल्यू बी सी हों, आपके आर बी सी हों, उनका एक ड्यूरेशन होता है और उस ड्यूरेशन के बाद वो उनका बनना और डेड होना ये एक प्रक्रिया है। यानी शरीर के अंदर सेल्स बनते हैं और सेल्स डेड भी होते हैं। तो स्पर्म भी एक सेल ही है, स्पर्म का बनना और डेड होना ये एक प्रक्रिया है जो होल लाइफ बिल्कुल चलती रहेगी, ये एक नेचर है।
हाँ, लोगों में डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे स्पर्म का काउंट कम ज़्यादा हो सकता है, लेकिन सबको स्पर्म बनता है और वो स्पर्म डेड भी होता है और वो साइकिल उस तरह से चलती रहती है। जिस तरीके से आप देखें कि फीमेल्स के अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, उसी तरीके से एक मेल के अंदर भी नाइटफॉल होता है और वो एक साइकिल है, वो एक क्लॉक है। उस तरीके से ही बॉडी का टेम्परेचर और स्पर्म का काउंट और वो जो इम्प्योरिटीज़ है उसका आपको मैनेज करते हैं। आप कल्पना करिए, क्या आप यूरिन रोक सकते हैं? क्या आपको यूरिन रोकना चाहिए? Answer is no. क्या आपको अपनी बॉडी का स्वेट रोकना चाहिए? Answer is completely no. क्या आप अपना स्टूल रोकना चाहते हैं, रोकना चाहिए? Answer is no. तो बॉडी के अंदर जो भी एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स बनते हैं उनको स्पेल आउट होना चाहिए, टाइमली स्पेल आउट होना चाहिए और वो क्लॉक, बॉडी का टेम्परेचर, आपका दिमाग, आपके सेल्स के बीच में एक संतुलन, एक कोऑर्डिनेशन तभी बना रहेगा। तो क्लिनिकल आंसर ये है कि कभी भी आप स्पर्म को रिटेन फोर्सफुली करने की कोशिश ना करें, ना उसको कम करें ना ज़्यादा करें। आप उसको नेचर पे छोड़ें, आप उसको अपनी बॉडी पे छोड़ें। आपको जब स्पर्म का प्रोडक्शन होगा, वो साइकिल क्लॉक आपका रहेगा तो आपको नाइटफॉल होगा, या आपको स्पर्म यदि बॉडी से जब बाहर जाने होंगे तो वो चले जाएंगे। उसके लिए एक प्रक्रिया है, एक नेचर साइंस है। उसी के लिए एक नेचर ने, गॉड ने जो बॉडी बनाई है उसके अंदर स्पर्म के प्रोडक्शन के साथ आपके टेस्टीज़ होते हैं जो आपके बॉडी के टेम्परेचर को भी मेंटेन रखते हैं और प्रोडक्शन को भी रेगुलेट करते हैं। उसके साथ आपके पास एक पाइप है जिससे कि आपके स्पर्म बाहर निकलते हैं, जस्ट लाइक ए यूरिन। तो वो एक यूरिन की तरह एक प्रक्रिया है, जब वो एक्सक्रीशन उसका होगा, जब उसका लेवल बढ़ेगा तो आपको स्पर्म बाहर निकलेंगे। जिस तरीके से हमारी जब पेशाब की थैली फिल हो जाती है और हम यूरिन फील करना फील करते हैं कि हमें यूरिन पास करना है तो हम यूरिन पास कर देते हैं। जस्ट लाइक ए स्पर्म, आप उस क्लॉक को भी आपको समझना होगा और उस क्लॉक के साथ भी आपको डील करना होगा। Weekly once a night fall is completely okay, is a completely healthy sign of the body, और weekly hand practice is a completely okay with the body. इसमें कोई परेशान होने की, इसमें कुछ एक्स्ट्रा uh, सोचने की या लॉजिक लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। नेचर को समझें, नेचर के क्लॉक को समझें, नेचर का जो एक्सक्रीटरी सिस्टम बनाया है जो हमारी बॉडी के अंदर, उस एक्सक्रीटरी सिस्टम को के साथ आप जीने की कोशिश करें। तो my clear message to everyone, don't try forcefully retain the sperm. मतलब आप स्पर्म के वीर्य के वेग को उस एनर्जी को कभी भी आप डाइवर्ट ना करें, उस एनर्जी को यूज़ करें, पॉजिटिव रहें, क्योंकि स्पर्म के अंदर भी एक एनर्जी है और टेस्टोस्टेरोन के अंदर भी एक पावर है, एक एनर्जी है। आप उसको अपने गोल में, आप अपनी बॉडी पर, आप अपने ब्रेन के डेवलपमेंट में लगाएं। उस क्रिया प्रक्रिया को जिस तरीके से हम यूरिन पास करते हैं, जब आपको यूरिन की अर्ज होगी, जब आपकी थैली फिल हो जाएगी तो यूरिन पास आप कर ही देंगे। तो सिंपल बिल्कुल उसको नेचर पे छोड़ दें। बॉडी का जो साइंस है, जो क्लिनिकल साइंस है, जो फिजियोलॉजी है, जो मेटाबॉलिक सिस्टम है, आप कंप्लीटली उसको नेचुरली उसके ऊपर छोड़ दें और उसके साथ जीने की कोशिश करें। Thank you very much and take care yourself.